आपसे करना चाहेंगे। इस वक्त ताज़ा डेटा अगर देखें, भले ही डे बाय डे या एक दिन या प्रतिदिन की अगर हम देखें वॉलेटिलिटी को अगर नज़रअंदाज भी किया जाए, बाजार में सेंटिमेंट्स तो डेवलप होते दिख रहे हैं। FIIs की लगातार खरीदारी के आंकड़े अगर आप देखेंगे, 15 दिनों से खरीदारी का रुख FIIs की तरफ से, घरेलू संस्थागत निवेशकों की तरफ से एक दो सेशंस में हम देखते हैं बाइंग लौट आती है, बिकवाली भी DIIs की तरफ से नजर आती है, लेकिन FIIs one side buying पिछले 15 ट्रेडिंग सेशन से कर रहे हैं। 3 साल में सबसे ज्यादा पॉजिटिव डेटा FIIs की तरफ से इस वक्त नजर आ रहे हैं। क्या आपको लगता है सेंटिमेंट्स ग्लोबल मार्केट्स के विपरीत भारतीय बाजार के लिए अब भी बुलिश है on a long term play, और कौन से स्पेसेस हैं जिस पर इस वक्त आपकी नजर है?
हाँ, आपने बिल्कुल सही कहा। मेरे हिसाब से अगर आप देखें तो अगले 2-3 साल का जो अवधि है उसके वो टाइम फ्रेम में India does look to be very good in the global market scenario. तो बाकी अगर देशों में हम देखें तो इतना ग्रोथ या इतना स्टेबल मार्केट, हमारा जितना स्केल है, जो सारा साइज है, मार्केट कैप है, उतना बहुत कम मिलता है फॉर ग्लोबल इन्वेस्टर्स। तो आज नहीं तो कल ग्लोबल इन्वेस्टर्स को आना है। ये डिपेंड करता है कि यूएस में कैसे माहौल है, बट मेरे हिसाब से जितना रिसेशन का डर है उतना प्ले आउट नहीं हो रहा है। तो वो हमारे इंडियन मार्केट्स के लिए एक हद तक अच्छा भी है। तो अगर आप लॉन्गर टर्म के लिए देखें तो ये अच्छा है इंडियन मार्केट्स के लिए। और इंडियन मार्केट्स में डोमेस्टिक जो प्ले है वो बहुत ज़्यादा लास्ट एक साल में इंटरेस्टिंग बना है। इंडिया में केपेक्स प्ले धीरे धीरे चालू हो रहा है, PLI schemes का जो इम्प्लीमेंटेशन है वो धीरे धीरे हमको देखने को मिल रहा है। तो एक बार जब ये रॉ मटेरियल प्राइस स्पाइक्स और ये सब डाइजेस्ट हो जाएगा तो इंडियन मार्केट्स या Indian businesses will continue to do well.
Indian factors की आपने बात की अभिषेक, ऐसे में कच्चे तेल की अगर बात करें तो ये $76 के आसपास है और इसी रेंज में बना हुआ, और एनालिस्ट मान के चल रहे हैं कि इसमें इस साल तो ज़्यादा कुछ बड़ी तेज़ी की उम्मीद नहीं की जा रही है। क्रूड को अगर प्ले आउट करना हो तो कौन कौन से सेक्टर, कौन कौन सी थीम पर आप फोकस करेंगे?
तो देखिए, क्रूड का जो है ना, वो हम क्रूड का प्राइस देख के इंडिया में कुछ प्ले नहीं कर सकते। मेनली इसका कारण ये है कि Indian domestic price of oil is regulated to an extent, right? So crude जब प्राइस गिरा भी है तो Indian domestic prices have not come down. तो वो उस हिसाब से अगर हम देखें तो वो नहीं प्ले कर सकते। लेकिन इनडायरेक्ट वे में जो होता है कि पावर कॉस्ट कम हो जाते हैं, तो input cost for heavy industry.